घर के मुख्या की हालत तीन के उस सेड जैसी होती है जो बाडिस्त, तूफान, ओला बिरिष्टी सब जेलता है लेकिन उसके नीचे रहने वाले अकसर कहते हैं कि यह आवाज बहुत करता है और गरम भी जल्दी होता है जिन्दा रहना है तो सौक भी जिन्दा रखिये उम्र की ऐसी की तैसी मन उर्ता परिंदा रखिये जीत निश्चित हो तो अर्जुन कोई भी बन सकता है परन्तु जब मौद निश्चित हो तो अभिमन्यू बनने के लिए साहस चाहिए खोई हुई दौलत भूली हुई बिद्या और खोया हुआ स्वास्थ फिर भी लोट सकते हैं पर खोया हुआ समय कभी लोट नहीं सकता ज्यादा बहस अक्सर रिष्टों को खराब कर देती है इसलिए कभी-कभी खामोशी भी बहतरीन होती है कितना जीना है यह हमारे हाथ में नहीं है पर कैसे जीना है यह तो हमारे हाथ में ही है खुद की समझदारी भी अहमियत रखती है दोस्त वरना अरजुन और दुर्योधन के गुरू तो एक ही थे अच्छे लोगों की इज्जत कभी कम नहीं होती सोने के सो टुकड़े करो फिर भी कीमत कम नहीं होती दुस्मन से भी कहीं ज्यादा खतरनाक होता है वो आपका अपना जो करीब आकर आपके दिल के भेद जान ले और फिर हस हस कर सारी दुनिया को बताए अपने रिष्टे को घरी की सुयों की तरब बनाए रखे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई तेज है और कोई धीमा मायने रखता है जुरे रहना मुर्ख को जबाब मत दो ग्यानी को ठुकराव मत अच्छे को जाने मत दो और बुड़े को अपनाव मत वानी और विचार ये दोनों प्रोड़क्ट हमारे खुद के कमपनी के हैं जितनी क्वालीटी और गुनवत्ता अच्छी रखेंगे कीमत उतनी ज्यादा मिलेगी याद रखना जिसको एक रुपए की भी कीमत पता होती है वह करोरों मिलने पर भी कभी घमंड नहीं करता इंसान वही स्रेष्ट होता है जो बुरी इस्थिती में फिचले नहीं और अच्छी इस्थिती में उचले नहीं सच एक सरजरी की तरह है थोड़ा दर्द देता है लेकिन राहत मिलती है जूट एक पेंठीलर की तरह है जो आपको और अस्थाई राहत जरूर देता है लेकिन साइड इफेक्ट जीवन भरका देता है फितरत, सोच और हालात में फर्क है वरना इनसान कैसा भी हो दिल का बुड़ा नहीं होता पीठ पीछे नफरत और मूँ पर प्यार आज कल के दुनिया का यही है कारोबार जब कोई आप से दो कदम पीछे हटे तो उसे उम्र भर खुश रहने की दुआ देकर चार कदम पीछे हट जाने में ही भलाई है किसी के साथ रहो तो वफादार बनके रहो धोखा देना गिरे हुए लोगों की पहचान है जिन्दगी वह हिसाब है जिसे पीछे जाकर सही नहीं किया जा सकता इसलिए आज में सुधार करे और पुरानी बातों को अनुभव की तरह इस्तेमाल करे धैरी रखिये कभी कभी आपको जीवन में सबसे अच्छा पाने के लिए सबसे बुड़े दौर से गुजरना पड़ता है मीठा जूट बोलने से अच्छा है करवा सच बोला जाए इससे आपको सच्चे दुस्मन जरूर मिलेंगे लेकिन जूटे दोस्त नहीं ब्रांडेड कप्रे पहनना फैसन नहीं है फैसन यह है कि आप 400 रुपए के कप्रे पहने और आपके पहनने के बाद उसकी बेल्यू 4000 के लायक हो जाए बीज बिना किसी आवाज के बढ़ता है लेकिन एक पेर भाड़ी सोर के साथ गिरता है अर्थात बिना सोर करता है लेकिन बढ़ने वाला मौन रहता है यह मौन की सक्टी है तूटे नहीं थे कभी हम तोड़े गए हैं रोए नहीं थे जितने रूलाए गए हैं माना कि इतने अच्छे नहीं हैं हम लेकिन इतने बुड़े भी नहीं थे जितने बुड़े बनाए गए हैं पहारों पर बैठ कर तप करना सरल है लेकिन परिवार में सब के बीच रहकर धीरज बनाये रखना कठिन है और यही सबसे बड़ा तप है फिर से प्रयास करने से मत घबराना क्योंकि इस बार सुरुवात सुन्य से नहीं बल्कि अनुभाव से होगी दीपक मिट्टी का है या सोने का या महत्वपुर्ण नहीं है बल्कि वो अंधेरे में प्रकास कितना देता है या महत्वपुर्ण है उसी तरह मित्र गरीब है या अमीर या महतुपुर्ण नहीं है, बलकि वो आपके मुसीवत में कितना साथ देता है या महतुपुर्ण है नमक की तरह करवा ग्यान देने वाला ही सच्चा मित्र होता है मीठी बात करने वाले तो अक्सर चापलूस ही होते हैं इतिहास गवा है कि आज तक कभी नमक में कीरे नहीं पड़े पर मिठाई में तो अक्सर कीरे पड़ जाया करते हैं लोग इत्ते फाक से सिर्फ मिलते हैं लेकिन बिछरते सब अपनी मर्जी से ही हैं मान और सम्मान की लड़ाई में कभी अकेले रह जाओ तो रह लेना पर किसी के सामने खुद को तूटने मत देना क्योंकि खुद का सम्मान करोगे तभी दूसरों से मान पाओगे कस्टी है पुरानी मगर दड़िया बदल गया मेरी तलास का भी तो जड़िया बदल गया ना सक्ल बदली ना ही बदला मेरा किरदार बस लोगों के देखने का नजड़िया बदल गया